हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं टॉप फाइव penny stocks के बत, के बारे में बताना चाहता हूँ। जो लोग नए हैं मेरे चैनल में, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। पहला स्टॉक है ऑयल इंडिया लिमिटेड। ये refinery, crude oil refinery company है। ये प्रेजेंटली टू हंड्रेड रुपीज़ में ट्रेड कर रही है और इसका बुक वैल्यू है three hundred and forty three rupees. Dividend yield है seven point one four percent dividend yield. Results देखते हैं। सितंबर में इसका प्रॉफिट्स थे 1454 क्रोर्स, अभी इसका प्रॉफिट है 2116 क्रोर्स। ये स्टॉक आप होल्ड इन्वेस्ट कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। सेकंड स्टॉक है Gujarat state fertilizers and chemicals limited. ये स्टॉक्स फर्टिलाइजर्स का काम करती है। ये स्टॉक का प्राइस है 122 रुपीस और इसका बुक वैल्यू है 293 रुपीस। डिविडेंड यील्ड है 2.04% और स्टॉक का पीई रेशियो है 4.16%। इसका रिजल्ट्स देखते हैं। सितंबर में इसने 226 करोड़ का प्रॉफिट किया था, अभी इसका प्रॉफिट है 289 करोड़। सो प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। नेक्स्ट कंपनी है सिग्नेट इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये अभी थर्टी सेवन रुपीज सेवेंटी पैसा पर ट्रेड कर रहा है। इसका करंट प्राइस है थर्टी सेवन रुपीज सेवेंटी पैसा और इसका बुक वैल्यू है सिक्सटी सिक्स रुपीज एटी पैसा और मार्केट कैप है 111 करोड़। स्टॉक का पीई है 12.6। का रिजल्ट्स देखते हैं। सितंबर में इसका 1.78 करोड़ प्रॉफिट था, अभी इसका प्रॉफिट है 1.88 करोड़। नेक्स्ट स्टॉक है हिंदुस्तान टिन वर्क्स लिमिटेड। ये स्टॉक का मार्केट कैप है 106 करोड़ और स्टॉक का पीई है 6.87, बुक वैल्यू है 180 रुपीस, डिविडेंड यील्ड है 1.18%।
सितंबर में इसका प्रॉफिट था 4.62 करोड़, अभी इसका प्रॉफिट है 5.63 करोड़। वन ईयर में कितना रिटर्न आया है? 1% रिटर्न आया है। रिजल्ट्स अच्छे हैं तो ये परफॉर्म करेगा शायद। ये स्टॉक्स मैंने रेकमेंड किया है, ये रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको इस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है तो आप अपना financial advisor के मदद से इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.